Hello friends, good morning all. दोस्तों, कई लोगों ने मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में अपने क्वेरीज डाले थे और क्वेरीज में काफ़ी लोगों ने बोला कि सर मुझे ssc je के क्वेश्चन प्लीज़ बताइए, कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ssc je में आ सकते हैं। और कई लोगों ने सॉफ्टवेयर के लिए भी डाले थे, बट अभी ssc je का एग्ज़ाम है, सो मुझे कई लोगों ने बोला सर हम लोग का एग्ज़ाम है, जल्दी से जल्दी प्लीज़ कुछ क्वेश्चन प्रोवाइड करिए जिनको देख के हम थोड़े से और ज़्यादा क्वेश्चन अपने तैयार कर सकें। कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कंक्रीट टेक्नोलॉजी से हैं, कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सोम से हैं, सर्वेइंग से हैं। तो इस तरीके के कई लोगों ने कमेंट किया, तो मैंने सोचा क्यों ना उनके लिए भी कुछ हम लोग वीडियोस तैयार करते हैं। तो ये कुछ सीरीज मैं स्टार्ट कर किया हूँ जिसमें मैं ssc je के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, ssc je ही नहीं, आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो जो सिविल से रिलेटेड है, उसके लिए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं तैयार किया हूँ जो मैं आप तक पहुँचाना चाहता हूँ। आपको ये कैसे लग रहे हैं प्लीज़ मुझे बताइएगा। और सॉफ्टवेयर के जो भी बच्चों ने कमेंट किए हैं प्लीज़ आप परेशान मत होइएगा, सॉफ्टवेयर का भी बहुत ही जल्दी मैं ट्यूटोरियल लेके आने वाला हूँ, लेकिन अभी इनका एग्ज़ाम है, सो थोड़ा सा आप लोग भी कंप्रोमाइज़ करिए और थोड़ा सा वेट करिए। और ssc je का जैसे ही इनको मैं सीरीज आठ दस सीरीज कराने वाला हूँ, ये जैसे ही करा देता हूँ तुरंत सॉफ्टवेयर भी बनाऊँगा। और ssc je वाले सभी लोग मेरे साथ लग जाइए, आपको बताइए कि कौन से टॉपिक में प्रॉब्लम आ रही है, उसी टॉपिक का मैं वीडियो बनाऊँगा। और इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, बताइएगा मुझे ये वीडियो कैसा लगा। चलिए स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे आता है फ्लाई एस। आपको पता होना चाहिए कि फ्लाई एस क्या है। फ्लाई एस एक एडमिक्सचर है। क्या है ये? एडमिक्सचर है। ये क्या करता है, ये आपके सीमेंट की क्वांटिटी को रिड्यूस कर देता है। कहाँ तक? ट्वेंटी परसेंट तक। तो उसमें लिखा है fly ash is small ash particle. क्या होता है ये? एक एस का पार्टिकल है जो क्या करता है, सीमेंट की क्वांटिटी, मतलब इसके जगह पे सीमेंट सीमेंट को ट्वेंटी परसेंट कम करके उसके जगह पे फ्लाई एस अगर आप लगा देते हैं तो स्ट्रेंथ में प्रॉब्लम नहीं आएगी, बट कॉस्टिंग कम हो जाएगी। इसलिए इसको यूज़ करते हैं, पेमेंट में भी यूज़ करते हैं, बहुत से जगहों पे यूज़ करते हैं फ्लाई एस के भी। अब देखिए ये थर्टीन में पूछा गया था क्वेश्चन, टू थाउजेंड थर्टीन में, कि fly ash is small ash particle हो गया। और पूछ सकते हैं कि कितना परसेंट रिप्लेस कर सकते हैं फ्लाई एस को, तो ट्वेंटी परसेंट। ओके। और पूछ सकते हैं टाइप्स ऑफ फ्लाई एस, एक होता है सी टाइप, एक होता है एफ टाइप। तो इसमें से कहीं ना कहीं से आपको एक क्वेश्चन बन जाएगा फ्लाई एस से। सो आप फ्लाई एस के बारे में अगर जब जान रहे हैं तो थोड़ा थोड़ा इसके आगे पीछे का भी जान जाएंगे। तो देखिए क्वेश्चन ऐसे ही बनाया जाता है कि टू थाउजेंड थर्टीन में फ्लाई एस का ये पूछा गया, तो उसके आगे कुछ और पूछ लिया जाए, कुछ और कुछ और, मतलब क्वेश्चन इन्हीं एरिया से पूछे जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, a line joining some fix point on the main survey lines is called. देखिए सर्वे का आपने देखा होगा लाइन वहाँ बनती है, तो वहाँ पे जो मेन लाइन होती है उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं टाई लाइन। क्या बोलते हैं? Tie line. Means देखिए सर्वे से क्वेश्चन पूछे गए हैं।
तो सर्वे में कौन कौन से क्वेश्चन बन सकते हैं? सर्वे में बहुत से क्वेश्चन बन सकते हैं, जैसे कि पूछ सकते हैं कि types of surveying, plane surveying सुना होगा आपने, प्लेन सर्वेइंग, और उसके बाद जियोडेटिक, जियोडेटिक सर्वेइंग, ठीक है। प्लेन सर्वेइंग कहाँ पे यूज करते हैं? दो सौ पचास किलोमीटर पर स्क्वायर के अंडर अगर एरिया है उससे भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं, तो हम लोग प्लेन सर्वेइंग यूज करेंगे। उसके ऊपर का एरिया है तो हम लोग क्या यूज करेंगे? जियोडेटिक यूज करेंगे, ठीक है। तो इससे रिलेटेड अगर सर्वेइंग से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन पूछा तो शायद यहाँ से उठा सकता है, यहाँ से उठा सकता है, या पूछ सकता है कि जो सम पॉइंट फिक्स पॉइंट होते हैं और उनके सर्वे लाइन को क्या बोलते हैं? टाई लाइन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Tie line. Next दोस्तों, a line is a a line is a, अब इसमें से क्या सही हो सकता है? Line is a line parallel to the main spheroidal surface of the earth, या line passing through centre to the cross hair और centre to the eye pieces, या line passes passing through objective lens of the eye pieces horizontal lines. अब civil engineering में लाइन कहाँ से पास कर सकता है? A line parallel to mean spherical surface of the earth. तो ये civil engineering का टर्म आया और फट से हमने आंसर लगा दिया। तो इस तरीके के भी क्वेश्चन आपको आ सकते हैं, ठीक है। इसके बाद है रेंजिंग is defined as. अब आपने देखा होगा रेंजिंग रॉड वगैरह देखा देखा होगा ना, तो कहाँ पे यूज होता था ये? चैन लाइन। कहाँ यूज होता था? चैन लाइन, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि चैन लाइन के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं, यहाँ पे रेंजिंग यूज करते हैं, ठीक है। और इसके बाद sand particle are made of, sand किसका बना होता है? अब अगर सैंड से रिलेटेड क्वेश्चन आ चुका है एक, मतलब आगे भी सैंड से रिलेटेड क्वेश्चन आ सकता है। क्या आ सकता है सैंड से रिलेटेड? फिलहाल तो इसको देख लो कि sand particle are made of, किसका बना होता है ये? क्वार्ट्ज का बना होता है ये, ठीक है। अब क्या पूछ सकते हैं कि इंडिया में सबसे अच्छा सैंड कहाँ से मिलता है? तो आपको पता होना चाहिए इंदौर से मिलता है। कहाँ से मिलता है? इंदौर से। आप बोलोगे सर इंदौर, इंदौर कहाँ पे है? इंदौर है मद्रास में। कहाँ पे है? मद्रास में। तो हो सकता है आपसे ये पूछ ले, और कभी हो सकता है आपसे ये पूछे कि सैंड का साइज क्या होता है, तो आपको पता होना चाहिए कि सैंड को क्या बोलते हैं? Fine aggregate. तो सैंड का जो साइज होता है वो होता है the aggregate या तो the sand which pass through four point seven five four point seven five M M I S sieve, I S analysis पढ़ा होगा ना आपने। The the sand which is pass through four point seven five M M micron I S sieve and four point seven five mm and written on written on seventy five micron, written on seventy five micron is called sand या फाइन एग्रीगेट। फिर से सुनिए, the aggregate which, इस बार मैं एग्रीगेट बोल रहा हूँ, the aggregate which pass through four point seven five I S sieve M M I S sieve and written on, रुक जाए किस पे, seventy five micron is called sand, is called sand और फाइन एग्रीगेट। तो अगर फाइन एग्रीगेट बोल दिया तो आप कंफ्यूज मत हो फाइन एग्रीगेट क्या है, ठीक है। तो इस तरीके से आपसे पूछ सकता है इसके बारे में। और कभी कभी हो सकता है आप देखें सैंड की बात आई, सैंड का डेंसिटी भी पूछ सकता है, तो sixteen hundred to eighteen hundred. तो मतलब अगर सैंड के बारे में एक भी क्वेश्चन पूछा तो आप सारे क्वेश्चन सैंड के तैयार कर लोगे, तो बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ हैं कि आपको केजी पर मीटर क्यूब यूनिट बहुत ज़रूरी है याद रखना। तो सैंड से रिलेटेड हर एक टाइप के क्वेश्चन तैयार कर डालो कि जहाँ से भी क्वेश्चन बनते हैं। चलिए आगे चलते हैं। A shallow foundation is defined as the as a foundation which, अब देखिए बोलते हैं ना कि सैलो कब मान ले फाउंडेशन को, डीप कब मान ले फाउंडेशन को, आपको पता होना चाहिए कि दो टाइप के फाउंडेशन होते हैं, एक होता है सैलो और एक होता है डीप। तो सैलो कब बोलेंगे और डीप कब बोलेंगे, तो अब चलिए सैलो को पहले देख लेते हैं। Has a depth of embankment less than its width, depth of embankment less than its width. अगर ये चीज हमारा जो ये चीज है, अब देखिए सैलो बोल रहा है, ठीक है, ये हमारा ज्यादा हो किससे, इससे, तो क्या बोलते हैं इसको, सैलो बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको, सैलो बोलते हैं। और अगर यही चीज, ये चीज ज्यादा हो कंपेयर टू ऊपर का पोर्शन, तो ये क्या हो जाएगा, डीप बोलते हैं इसको। क्या बोलते हैं, डीप बोलते हैं। आपने सुना होगा डीप फुटिंग का example, that pile foundation and all, right. चलिए आगे चलते हैं। तो अभी देखिए फाउंडेशन में और क्या क्वेश्चन बन सकते हैं आपसे, ठीक है। अब फाउंडेशन में एक बार क्वेश्चन पूछा था एसएससी ने कि वेल फाउंडेशन कहाँ पे यूज करते हैं, या वेल फाउंडेशन का दूसरा नाम क्या है। तो वेल फाउंडेशन कहाँ यूज करते हैं, ब्रिज स्ट्रक्चर में बनते हैं, ब्रिज स्ट्रक्चर में यूज करते हैं। इसका दूसरा नाम है ओशियन फाउंडेशन। क्या है, ओशियन फाउंडेशन। तो ऐसे क्वेश्चन बन सकते हैं फाउंडेशन से, मतलब एक पोर्शन से कई ढेर सारे क्वेश्चन बनाए जा सकते हैं। चलिए आगे चलते हैं। The lime stabilization is very effective in treating. कब लाइम क्या होता है, लाइम को बोलते हैं, क्या बोलते हैं, अब लाइम का फॉर्मूला भी पूछा था एक बार एसएससी ने, सी ए ओ, ठीक है। तो अब ये क्या होता है, ये प्लास्टिक क्ले सॉइल्स होता है। क्या होता है ये, plastic clay soil. The lime stabilization is very effective in treating plastic clay soil. क्यों? क्योंकि ये एक ऐसा सॉइल होता है, जैसे सॉइल तो बहुत ढेर सारे टाइप्स के हैं ना, तो ये एक ऐसा सॉइल होता है जो लास्ट तक लड़ने की स्ट्रेंथ देता है, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, इसको किस में यूज करते हैं सबसे ज्यादा, सीमेंट में यूज करते हैं। सीमेंट में कितना यूज करते हैं, sixty to Sixty seven percent. क्यों? ये स्ट्रेंथ भी देता है और क्वांटिटी भी इंक्रीज कर देता है। और क्या है ये? प्लास्टिसाइजर है, प्लास्टिक क्ले सॉइल है। प्लास्टिक मतलब क्या होता है, आपने सुना होगा elastic limit, plastic limit. Plastic limit means वो लिमिट जहां पे वो लास्ट तक लड़ने की कोशिश करे, ठीक है, स्ट्रक्चर को लास्ट दम तक बचाए, ठीक है। तो इसलिए ये क्या हो गया, ये plastic clay soils. Now bulk modulus of a fluid is the ratio of, ठीक है, bulk modulus of the fluid fluid is ratio of, किसका रेशियो है ये? Increase in pressure to the volumetric strain, increase in pressure to the volumetric strain, ठीक है, याद कर जाना। Bulk modulus of the fluid is the ratio of, किसका रेशियो है? Increase in pressure to the volumetric strain, मतलब ऐसे याद कर सकते हो, pressure volumetric strain, pressure volumetric strain, ठीक है, उसका रेशियो है, ठीक है। बियोन्सी डिपेंड अपॉन, किस पे? बियोन्सी मतलब क्या होता है? फ्लो करने की कोशिश, हाँ, फ्लो करने की कोशिश। आ, तो ये किस पे होता है? ये weight of the liquid of displaced, weight of the weight of the liquid of the displaced, ठीक है, जितना उसका लिक्विड का जो वेट होगा उस पर डिपेंड करेगा कि कितना कैसे फ्लो कर सकता है वो, ठीक है। तो ये फ्लूइड मैकेनिक्स से ये क्वेश्चन बन सकता है। The shear diagram for a cantilever beam is subjected, cantilever beam मतलब, अब देखो कभी आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है क्या, <coughs> पहले इसको देख लेते हुए बताता हूँ। The the shear diagram for a cantilever beam subjected to concentric load at free end is given and free end पे कैसा होता है वो होता है रेक्टेंगुलर। कैसे होता है वो? रेक्टेंगुलर, ठीक है। उसका shear diagram कैसे होगा? रेक्टेंगुलर होगा। आगे मैं shear force और बेंडिंग मोमेंट का लाइक न्यूमेरिकल भी लेके आने वाला हूँ। प्लीज़ नीचे कमेंट करिए कि ये वीडियो कैसा लग रहा है आपको, क्या न्यूमेरिकल्स जो इंपॉर्टेंट हैं वो लेके आऊँ क्या आपके लिए, कमेंट करेंगे डेफिनेटली मैं बनाऊंगा। चलिए, तो यहाँ पे क्या होता है, वन साइड यहाँ पे फिक्स और सेकंड साइड फ्री, इसको क्या बोलते हैं? कैंटिलीवर बोलते हैं। दिक्कत इसमें तो हो जाता है, सही है, कोई दिक्कत नहीं। दिक्कत होती है प्रॉप्ड कैंटिलीवर में। प्रॉप्ड कैंटिलीवर क्या होता है, one side fix and second side second side roller, second side roller. और आप कंफ्यूज जाते हो अरे रोलर, ठीक है, सेकंड साइड क्या होता है? रोलर, और फर्स्ट साइड फिक्स, तो इसको क्या बोलते हैं? प्रॉप्ड कैंटिलीवर। तो ये भी आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, मुझे जो लगता है। Simply supported beam is carrying distributed load, ठीक है, is zero, उसका कोई लोड नहीं आ रहा है, जीरो है, ठीक है। Intensity over in one support to linear varying nature of intensity W, बढ़ता चला जा रहा है W का वेट, ठीक है, over the other supports, the shape of B M D will be, ठीक है, जब ये सिंपली सपोर्टेड रहे, जब ये सिंपली सपोर्टेड रहे और यूनिफॉर्म वेयरिंग लोड जा रहा है तो हमेशा उसका जो शेप होगा वो होगा कैसा, पैराबोलिक। पैराबोलिक, कंफ्यूजन होने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। मैंने एक वीडियो में बताया भी था कि पैराबोलिक कब होता है और <coughs> रेक्टेंगुलर कब होता है, सारा बताया हुआ था, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वो भी दे दूंगा आपको। Shear force at the mid span point D following is beam is, ठीक है। अब देखो shear force, पहले तो जान लो shear force होता क्या है यार। Shear force means algebraic sum of all the forces, algebraic sum of all the forces from positive and negative direction. अब मुझे shear force निकालना है इस पॉइंट पे, ठीक है। तो इस पॉइंट पे जब निकालना है दोस्तों तो आपको पता होना चाहिए L by two, L by two मतलब ये टोटल क्या हो गया, ये L, ठीक है, और ये क्या है M moment, ठीक है। तो ये क्या होगा, इसका shear force सीधे सीधे होगा M by L, क्यों? क्योंकि मोमेंट सिर्फ इधर से जाता है, उसका रिएक्शन इधर से बन जाएगा, और ये टोटल क्या हो गया L, तो M by L, तो ज़्यादा सोचने की जरूरत ही नहीं है। होता क्या है, algebraic sum of all the vertical forces, ठीक है, कोई फोर्स तो आ नहीं रहा है, ठीक है, तो क्या हो रहा है, एक मोमेंट ही जा रहा है M, और ये कितना है टोटल L, खत्म, M by L, ठीक है। shear force निकालते क्यों है, ये भी क्वेश्चन बन सकता है। shear force क्यों निकालते हैं किसी बीम का, जिससे क्या ना हो shear failure. Shear failure कैसे होता है, ऐसे जाएगा बीम अचानक से टूट जाएगा, ऐसे ये देखो टूट गया ना, इसको बोलते हैं shear failure. तो इसको कंट्रोल करने के लिए क्या यूज करते हैं, क्या फाइंड करते हैं, shear force, okay. और उसके बाद a structure which offers negligible means zero resistance on bending at any point, resistance zero है, ठीक है, रेजिस्टेंस जीरो है, और उसके बाद zero resistance on the bending at any point is known as, ठीक है। अब अगर जीरो रेजिस्टेंस है तो क्या होगा, वो केबल होगा। क्या होगा, वो केबल होगा। क्यों? क्योंकि केबल में सीधा केबल स्ट्रेट जाता है। क्यों? <coughs> क्योंकि जैसे कि यहाँ पे आप देखो गिर्डर, गिर्डर का आपका लोड डिफरेंट होता चला जाएगा, गिर्डर का लोड आपका डिफरेंट होता चला जाएगा। क्यों? क्योंकि गिर्डर पे ऊपर से लोड भी आ रहा है, गिर्डर पे ऊपर से क्या होगा, लोड भी कुछ रखोगे ना, तो इसलिए गिर्डर तो हो नहीं सकता, दो ही ऑप्शन लग रहे थे, बट ये नहीं होगा आपका, क्या होगा यहाँ पे केबल, ठीक है, क्या होगा cable. Next, the object of curing is not to, the object of curing is not to reduce the strength of concrete. क्यों? आपको क्यूरिंग नहीं पता है क्या? क्यूरिंग पता है ना, जो पानी डालते हो आप स्लैब के ऊपर, ठीक है। अब क्यूरिंग से अगर क्वेश्चन बना, अगर किसी ईयर में अगर क्वेश्चन आया, अब देखो यहाँ पे सीधे सीधे आ रहा है, पहला क्या तो लग ही नहीं रहा है, prevent the loss of water by evaporation. भैया लॉस ऑफ वाटर कैसे होगा यहाँ जब हम क्यूरिंग दे रहे हैं तो, ठीक है, क्यूरिंग दे रहे तो स्ट्रेंथ बढ़ेगी ना। Reduce the spring shrinkage of cement concrete, ठीक है, श्रिंकेज हो ही नहीं सकता है जब वाटर आप दे रहे हो तो क्या।
और उसके बाद यहाँ पे आपको क्या होगा, presence of properties of concrete, नहीं इस पर भी कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। क्या होगा, reduce the strength of concrete, ठीक है। अगर हम क्यूरिंग नहीं देंगे तो क्या होगा, स्ट्रेंथ उसके नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि उसको पानी नहीं मिल रहा है ना यार, ठीक है। तो पानी नहीं मिलेगा तो वो स्ट्रेंथ नहीं ले पाएगा, तो सीधे सीधे reduce the strength of concrete. तो अब सोचो कि क्यूरिंग जो होता है, क्यूरिंग करते क्यों हैं, जिससे कि स्ट्रेंथ ले सके। इसके टाइप्स पूछ सकता है, कोई भी एक टाइप आपसे पूछ सकता है तो कितने टाइप होते हैं, तो आपको पता होना चाहिए। एक होता है स्प्रेइंग, स्प्रे करके, एक होता है गनी बैग जिसको बोलते हैं, अगर टेक्निकल लैंग्वेज में बोला जाता है वेट कवरिंग प्रोसेस बोलते हैं। एक होता है एप्लीकेशन क्यूरिंग, ठीक है, एप्लीकेशन केमिकल क्यूरिंग, ठीक है। और एक होता है आपका यहाँ पे स्प्रिंकुलर हो गया ना, और एक हो गया आपका पॉन्डिंग, आपको पता होना चाहिए कि पॉन्डिंग भी बहुत ही अच्छा है, मतलब कि उससे होता है। और एक लास्ट होता है स्टीम क्यूरिंग, भाप से कहाँ जहाँ पे वाटर कम होता है वहाँ पे क्या करते हैं, स्टीम क्यूरिंग करते हैं। तो अगर क्यूरिंग नहीं करोगे, क्यूरिंग is not to, अगर नहीं करोगे तो क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा क्या, स्ट्रेंथ ऑफ the concrete. इसके बाद which of the following is added for quick setting of cement, quick setting of cement, quick setting के लिए क्या यूज करते हैं हम लोग, यहाँ पे यूज करते हैं एल्यूमिनियम सल्फेट। क्या यूज करते हैं, एल्यूमिनियम सल्फेट। अब देखिए क्या क्या है यहाँ पे, जिप्सम क्या होता है, जिप्सम क्या होता है, जिप्सम आपका जो होता है इसको जमने से बचाता है। देखते हो ना आपका जो क्या बोलते हैं सीमेंट का एक्सपायर, अब देखो सीमेंट से क्वेश्चन आ रहा है, मतलब सीमेंट से कहीं ना कहीं से क्वेश्चन बनेगा। क्या बन सकता है, सीमेंट का जो एक्सपायरी डेट होता है कितना होता है, थ्री मंथ होता है। क्यों? क्योंकि जिप्सम थ्री मंथ तक ही वर्क करता है। जिप्सम थ्री मंथ के बाद क्या करता है, उसका स्ट्रेंथ अब उसके अंदर में नहीं है कि रोक सके जमने से, ओके। और उसके साथ लाइम यूज करते हैं, लाइम क्यों यूज करते हैं, स्ट्रेंथ देने के लिए। और क्या यूज करते हैं, लाइम का फॉर्मूला क्या होता है, सी ए ओ, सिलिका यूज करते हैं। कितना यूज करते हैं, सिलिका यूज करते हैं seventeen to twenty five percent. कितना, एस आई ओ टू बोलते हो ना, तो ये क्या होता है, सिलिका होता है। क्या कितना परसेंट यूज करते हो, seventeen to twenty five percent. तो यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है आपका, तो आप इसके लिए भी तैयार रहिए। इसके अलावा और क्या यूज करते हैं, एलुमिना यूज करते हैं, ठीक है। और क्या यूज करते हैं, और आपका आयरन ऑक्साइड यूज करते हैं, ठीक है। तो देखा होगा आपने रेड कलर का सीमेंट देखा होगा घरों में प्लास्टर करने के लिए यूज करते हैं लोग, तो ये सब किसकी वजह से होता है, आयरन ऑक्साइड की वजह से। तो इस तरीके के क्वेश्चंस आपके बन सकते हैं। मैंने लास्ट में यहाँ पे आपको कुछ आंसर भी दे दिए हैं, डायरेक्ट आप यहाँ से आंसर भी देख सकते हो। आपको ये सीरीज कैसी लगी, आपको क्या और भी क्वेश्चंस चाहिए S S C J E के जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बताओ। डेफिनेटली मैं आगे आपको सोम के भी क्वेश्चन कराऊंगा, कंक्रीट टेक्नोलॉजी के भी क्वेश्चन कराऊंगा और ढेर सारे क्वेश्चंस हमारे होंगे। सो प्लीज़ नीचे कमेंट करो। और आपको ये अगर पी पी टी चाहिए तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपना टेलीग्राम ग्रुप दे दे रहा हूँ। टेलीग्राम ग्रुप में आइए आप, वहाँ पे दिन भर आपको S S C J E के स्टडी मटेरियल मिलते रहेंगे, तो आप उसको आराम से स्टडी कर सकते हो और <clears throat> आप डाउनलोड करके अपने पास रख भी सकते हो। Thanks for watching this video, hope you like this guys. अगर अच्छा लगा तो नीचे कमेंट करिए, जिससे हम और भी ज़्यादा आपको क्वेश्चन दे सकें।